मूबी की शुरुआत में हमें एक मॉडल किम्बर्ली को दिखाया जाता है जो की रियालिटी शोक की सूटिंग के लिए बेस्ट बेर्जिनिया के जंगल में जा रही थी वो अपने मैनेजर से कॉल पर बात कर रही थी और अब उसके शामने दो रास्ते आते हैं तो उसका मैनेजर उसे paper factory वाले रास्ते को जाने को कहता है और वो उसी तरफ अपनी car को घुमा देती है अब उसका call कड जाता है और वो mobile देखती है तो उसका network नहीं होता और तभी एक आदमी आकर उसकी कार से टक्रा जाता है और वो बहुत घबरा जाती है वो गाड़ी से उतर कर उसके सामने जाती है और जब वो उसके पास पहुंचती है और उसे देखने लगती है तो वो आदमी उसके नीचे वाले होट को काड़ लेता है और उसे कच्चा चबा जाता है किमबल्ली वहाँ से भागने की कोशिस करती है लेकिन सामने से थ्री फिंगर आ जाता है और उसे पकड़ लेता है और एक उलाडी से मार कर उसके दो तुकडे कर देता है और वो दोनों उसके आधे आधे बोडी पार्ट को लेकर वहां से चले जाते हैं और ये सिन काफी डराबना है फिर हमें एक आदमी डेल मरफी को दिखाया जाता है और वही उस रियालिटी सो को लीड कर रहा था उसके सो का नाम अपोकलिफ है और उसमें माईकल नाम का एक लड़का होता है और वही डायरेक्टर होता है और वहां मौझूद सभी लोग सुटिंग के लिए रेडी हो जाते हैं लेकिन किम्बली वहां पर नहीं पहुँच पाती और अब माईकल डिसाइड करता है कि वो उसके बगेर ही सुट स्टार्ट करेंगे अब वो पूरे जंगल में कैमराज लगा देते हैं ताकि सभी लोगों पर नजर रख सकें और साथ है वो सभी लोगों पर भी कैमरा लगा देते हैं और अब सूट स्टार्ट हो जाता है और डेल छे लोगों को उस जंगल में खाना ढोड़ने का टास्क देता है और इसके साथ उनका सो स्टार्ट हो जाता है जंगल में उन्लोगों ने जो केμεरा लगाया था उसमें हमें नील को टेलीट करते हुए दिखाया जाता है तब ही थ्री फिंगर पीछे से आकर उसे पकड़ लेता है और उसका अगला काट कर से मार देता है इसके बाद हमें गेल और रहा होता है और जब वो आता है तो वो देखता है कि किसी ने उसके बैन में तीर मारकर उसके तायर को पंचेर कर दिया है और तभी उस पर कोई तीर से बार करता है लेकिन वो बच कर एक पेड़ के पीछे चिप जाता है और तभी सामने से उसे थ्री फिंगर कुलहाडी फेक कर मारता है लेकिन वो कुलहाडी से बच जाता है और अब वो अपना चाको निकालता है और थ्री फिंगर की तरफ फेकता ह जो सीधा जाकर त्री फिंगर के सीने में लगता है लेकिन इसको जरा भी फर्क नहीं पड़ता और वो चाकू को निकाल कर अपने ही खून को मजे से चाटता है और तभी वहाँ पर एक और में उटना जाता है और वो गेल को मार कर विहोस कर देता है दूसरी तरफ माइकल टीम एको सूट कर रहा होता है और वो अपने चैनल को फेमस करने के लिए वो सर्वाइवल के अलावा बहुत कुछ दिखाना चाहता था नीना और मार को एक टास्क मिलता है और वो टास्क होता है कि उन्हें रिवर के पास जाना है और उसे वहाँ पर कुछ मिलेगा और देखते ह स्कूरी अपना टास्क कंप्लेट कर लेती हैं लेकिन मारा साथ में लीना और माइकल को करीब देखती है जिससे वो डिस हर्ट हो जाती है क्योंकि यह स consultants हो जाती है जिसपर नीना उसे बहुत सम्जाती है aimber और ज records यि को एक मीट पकता हुआ मिलता है जिसे आपक प्रास का समझ लेते हैं और वो उसे उठाकर वहां से ले जाते हैं मारा उस जगे से जाना चाहती थी और वो चलते-चलते एक घर के सामने आ जाती है वो उस घर में टेलीफॉन ढोड़ने चाती है और उसे वहां पर डिफॉर्म लोगों की पिक्चरे मिलती है इसमें पा मा और ब्रदर और सिस्टर की फोटो होती है जिसमें बहुत खतरनाक दिख रहे होते हैं तभी वहां पर कोई चलाते हुए अंदर आ जाता है और वहां पर मा और सिस्टर होती है मा के डिलिवरी होनी थी तो सिस्टर उसे टेबल पर लिटा देती है और वो एक बच्चे को जनम देती है जो की बहुत ही खोफनाक होता है वो दोनों उस बच्चे को देखी रही होती है तभी सिस्टर की नज़र उन पर पढ़ जाती है और पर जपटने लगती है तो वो दोनों दर्वाजा बंद करके उसके सामने एक बेट लगा देते हैं और वो काफी घबरा जाती हैं उन्हें समझ नहीं आ रहा होता कि वो क्या करें तब मजबूरन उन्हें ट्वैलेट होल के जरिये बाहिर आना पड़ता है और वो वहां से जान और वो नीना को ढूंडने लगता है नीना भही जाडियों में छुप जाती है दूसरी तरफ मा ट्रक लेकर पार को लेने आती है और उसने मारा को भी उस ट्रक में बाधा होता है जब वो लोग वहां से चले जाते हैं तब नीना भी वहां से भाग जाती है दूसरी तरफ मा गुम्हारग हृकल वहाँ से निकल कर हरी कि तरफ चला जाता है और वहाँ पर लेना केली हो जाती है और एक नूोंतन ब्रदर जो उससे काफी देरसे देख रहा होता है और अब वहाँ पर sister भी आजाती है जो brother को देखकर जैलिस होती है और वो ब्रदर को पीटने लगती है अब लीना वहाँ से भाग रही होती है तब सिस्टर एक चाकू लेकर उसको मारने के लिए आती है और उसे पकड़ कर उसे इतना मारती है कि वो मौके पर ही दम तोड़ देती है अब डेल को जब होसाता है तो वो द पिंगर से बहादूरी से लड़ता है और फिर डेल उसी के गंप को चीन कर उसे उड़ा देता है दूसरी तरफ माइकल हारवी में पहुचता है और सारे केमरास को चिक करने लगता है तब अचानक से बैन खुद बखुद चल पड़ती है और माइकल सोचता है कि साएद नील उसे चला रहा है लेकिन हमें दिखाया जाता है कि उसे पाऔर माँ चला रहे होते हैं पाद माइकल को पकड़कर जखमी कर देता है दूसरी तरफ जेक एंबर और जोनसी बड़े मज़े से उस मीट को ख़ा रहे होते हैं नीना वहाँ पर हापते हुए उन لوگ के पाश है जिस पर एक टैटू होता है जो कि किमबरली का होता है और वो ये देखकर वहां से भाते हुए हारवी की तरफ जाते हैं लेकिन वहां पर उन्हें कुछ नहीं मिलता तब बोड़ी साइड करते हैं कि अपनी जान बचाने के लिए पेपर मील फैक्टरी की तरफ जाना होगा गेल को भी वो घर मिल जाता है और उस घर में उसे मेनार्ड मिलता है मेनार्ड मोवी के फर्स पार्ट में गेस स्टेशन का मालिक होता है और गेल वहां पर अपने जखमे पर टाके लगा रहा होता है और मेनार्ड उसे इन मूटन्स के बारे में बताता है कि ये उस पेपर मि पड़े एक डाइनामाइट को उठाता है और वो मेनाड के डिगी में लगा देता है जिसे मेनाड के चिथड़े उड़ जाते हैं और इसके बाद डेल उन सारे म्यूटन्स से लड़ने की तैयारी करता है और सारे एक्यूपमेंट इकठे करता है अब सीन चेंज होता है और वो वो तिनों उनका मुकाबला करते हैं वो तिनों उनसे लड़ते हैं और वहां से भाग जाते हैं नीना की आवाद सुनकर उसे एक गढ़े से बाहिर निकालता है और तभी उन्हें पर सिस्टर आ जाती है और उन पर गोलिया चलाना सुरू कर देती है तब वो लोग उस रिवर में कूच जाते हैं और दूसरी तरफ इंबर और जोनसी भाग रहे होते हैं लेकिन तब इंबर एक ट्रेप में फच जाता है और जोनसी उसे बचाने की कोसिस करती है और वो पर एक स्केलेटन मिलता है जो कि एक छोटी सी बच्ची का होता है नीना उसे देखकर बहुत डर जाती है और वो सोच रही होती है कि ये बच्ची भी उन म्यूटन्स के डर की बजह से इस अलमीरा में छुप गई थी और इंतजार करते करते इसकी ये हालत हो गई डर की बज जादा गाड़िया खड़ी हुई दिखती है और वहाँ पर उनकी हारवी भी खड़ी होती है जिस पर माइकल की चिलनाने की आवाजे आ रही थी वो दोनों उसे बचाने के लिए आगे बढ़ते हैं और जब जेक अंदर देखता है तो वो देखता है कि माइकल लाइब आ र आती है और जेक भी उसके सामने बना हुआ होता है ब्रदर जबर जस्ती नीना के मूँ में खाना डालता है और यहां हमें पता चलता है कि यह फैक्टी ही असल में उनका घर होता है माइक ग्रेंडर में बच्चे बोडी पार्ट्स को हेक रही होती है तब डेल उन्हें जेक को आजाद कराता है और तभी बहाँ पर पा और मा आ जाते हैं और वो अपने बच्चों को टुकड़े टुकड़े देखकर पागल हो जाते हैं पाडेल पर कई तीर मारता है लेकिन वो एक स्ट्रॉंग आर्मी सोल्डर था और उसे कोई फर्क नहीं पड़ता तब माउ जेक को ग्राइंडर में फेकने की कोशिज कर रहे होते हैं तब नीना उसके हेल्प के लिए जाती है औरब वह पागी घर गर्दैयर पर फिंगर को दिखाया जाता है जो कि अभी भी गोली लगने के बाद मरा नहीं होता वो उस बच्चे को जो कि मा ने पैदा किया था उसे मारा के फिंगर को खिला रहा होता है और इसी के साथ यह मोवी यहां पर इंड हो जाती है इस मोवी का फर्स्ट, सिकंड और थर्ड कर देख सकते हैं थैंक यू फो बॉचिंग एंड सब्सक्राइब फो मॉर